एक जंगल में एक हिरन घास खाने के बाद इदर उदर उचल रहा था वो बड़ा ही मखरूब था, कभी वो भागता हुआ दाएं जाता और कभी बाएं जाता उसे एक हरगोश ने देखा, ऐसे उचलते हुए और समझाया हेरन भाईया जरा संभल के चलो, ये जंगल का इलाका है, यहां कुछ भी हो सकता है अरे हेरन भाईया अपनी तो चाल निराली है, इस जंगल का चपपा चपपा जानता हूँ मैं, अरे तुम समझे के नहीं समझे मुझे लगता है तुम कुछ जादा ही समझदार हो तुम्हें समझाना अब मेरी कम अकली होगी अच्छा मैं चलता हूँ हिरन भैया इतना कहके वहां से खरगोश खिसक गया और हिरन महराज की उचल खुद दुबारा से शुरू हो गई हिरन एक बार फिर से दुबारा डौरना शुरू हो गया और दौरते दौरते आगे पतियों के एक धेर में एक गड़ा था उसे वो नजर नहीं आया और उसका पाउं सलिप हुआ और वो उस गड़े में जाके गिर गया गड़ा काफी बड़ा था तो हिरन धर गया और वो बाहर आने के लिए कोशिश करने लगा और छलांग लगाने लगा लेकिन वो बाहर आने में नाकाम हो गया इसके बाद हिरन ने मदद के लिए पुकारना शुरू कर दिया बचाओ, बचाओ, मैं गरीब इस गड़े में गिर गया हूँ प्लीज कोई है जो मेरी मदद करे और मुझे इस गड़े से निकाले उस गड़े से कुछ दूरी पर एक बंदर था जो उसी तरफ आ रहा था उसने उस हिरन की आवास सुनी लेकिन उसको कुछ भी नज़ा नहीं आया अरे भाई यहां पे तो कोई भी नहीं है तो फिर यह आवास कहां से आ रही है कुछ यह दूर फासले पर बंदर को पत्तों के करीब एक गड़ा दिखाई दिया वो चल कर उस गड़े के करीब आया ओ हिरन भाई तुम ये इसमें कैसे गिर गए अब कैसे बताओं तुमें बंदर भाईया अब तो मैं इसमें गिर चुका हूँ हर गोश ने मुझे समझाया भी था बट अपनी कम अकली की विजा से मैं समझ नहीं पाया अब तो मैं इसमें गिर गया हूँ प्लीस मेरी मदद करो मुझे यहां से निकालो हिरन भाईया मैं तो तुम्हारी मदद नहीं कर सकता मैं तो तुम्हें अगर निकालूँगा तो खुद इसमें गिर जाऊँगा तुम्हें तो खुद अपनी मदद करनी पड़ेगी, हिम्मत दिखानी पड़ेगी और चलाग लगाकर बाहर खुद ही निकलना पड़ेगा बहुत सारे जानवर वहां पर अकटे हो गे, हर कोई अपनी अपनी तरकीब बताने लगा हिरन को निकालने के लिए फिर खर्गोश को एक तरकीब सुची और उसने कहा हिरन भाईया हम तो तुमको नहीं निकाल पाएंगे और हम थोड़ी देर के बाद चले जाएंगे अभी यहां पर एक बहुत ही खुनखवार और खौफना किसम का बबबशेर आएगा और अगर उसने तुमको यहां पर देख लिया तो वो तुमको खा जाएगा अब तो तुमको खुद ही हमत करनी पड़ेगी और इस कुएं से बाहर निकलना पड़ेगा खर्गोश की बातें सुनकर हिरन बहुत ज़दा खौफ जदा हो गया और डर और खौफ के मारे पता नहीं कहां से उसके अंदर इतनी हमत आई और उसने अपना सांस रोक कर एक लंबी चलांग लगाई और गड़े से बाहर आ गया बाहर आकर हिरन मगरूर हो गया और अकर कर सबके सामने कहने लगा ये तो मेरा तरीका पुराना है मैं अक्सर ऐसे ही करता हूँ और लंबी चलांग लगाकर कुएं से बाहर आ जाता हूँ वो सबके सामने अपनी भड़ाई बियान कर रहा था और इतरा रहा था अपनी चलांग के उपर इतनी ही देर में लूमडी ने हिरन से पूछा तुम कैसे इसके अंदर गिर गए लूमडी के सवाल पर हिरन खुछ हो गया और इतरा के कहने लगा कि अरे भईया मुझे तुम्हारा सवाल बहुत पसंद आया है और अब क्योंके मैं मुसीबत से निकल लिया हूँ तो मैं तुम्हें इसका जवाब देता हूँ कि कैसे मैं गड़े के अंदर गिर गया था ऐसा करो तुम सब लोग एक लाइन में खड़े हो जाओ और मैं तुम्हें बताता हूँ कि मैं कैसे गड़े के अंदर गिर गया था हेरन थोड़ा दोड़ते वे पीछे आया और इसी तरह उस घड़े के अंदर चलांग लगा दी और कहा देखो ऐसे ही मैं इस घड़े के अंदर गिर गया था उसकी ये हरकत देखे बाकी सब जानल बहुत हैरान हुए अरे बेवकूफ हेरन भाईया ये क्या किया तुमने दुबारा से खुद को कुए में गिरा लिया हेरन कहता है अरे खरगोश भाईया ये तो अपना स्टाइल है अभी तुम देखना मैं चलांग लगाऊंगा और इस घड़े से एक दम से वापिस निकलाऊंगा ये कहकर हेरन ने दुबारा से चलांग लगाई लेकिन वो गड़े से बाहर ने निकल सका तीन से चार बार उसने ऐसे ही कोशिश की लेकिन हर बार नकाम हो गया अरे ये हेरन तो मुझे अकल से पैद लगता है कौन दुबारा खुद को ऐसे गड़े में फैंकता है इस हेरन ने अपनी गलती की वज़ा से दुबारा खुद को गड़े में गिरा लिया ऐसा कौन करता है भला भालू बोला ये तो बेवकूफ है अपनी कम अकली की वज़ा से खुद को दुबारा इसने गड़े में गिरा लिया काफी दे तक सब लोग ऐसे ही बातें करते रहे और तमाशा देखते रहे और हिरन बार बार कोशिश करता रहा है के छरांग लगाके कुए से बाहे निकल सके लेकिन सब कुछ विसूत साबिद हुआ इसके बाद वहां एक बड़ा जराफ आया और उसने अपनी गर्दन को नीचे जुकाया और फिर हिरन को बाहे निकाल लिया गया इसके बाद जराफ ने कहा के अब दुबारा कभी अपनी कामकली की वज़ादा रहा है